पती के घर से बाहर जाते ही पतनी को ये कुछ काम कभी भी नहीं करना चाहिए अगर आपके पती किसी बिसेस काम के लिए बाहर जा रहे हैं तो निकलते ही ये काम कभी भी नहीं करना चाहिए आईए हम बताते कौन से वो कार रहें जो कोई भी पत्नी को नहीं करना चाहिए देखिए आपके पती रोज काम के लिए बाहर तो जाते ही होंगे अपने कमाई के लिए बाहर जाते होंगे आफिस जाते होंगे अपना बिजनेस अमालने के लिए बाहर जाते होंगे हर रोज बाहर जाते हैं लेकिन नारियों को पत्नियों को इन बातों का ध्यान रखना चाहिए हो सकता है पती के निकलते ही आपका किया हुआ ये काम के कारण से आपके घर में तरक की नहीं हो रहा पती इतना मेहनत करने के बाद भी उस मेहनत का फल आपको प्राप्त नहीं हो रहा है इसलिए ध्यान से सुनेगा कौन से वो काम है जो आपको कभी भी भूल से भी नहीं करना चाहिए कहते हैं कि पती घर से जैसे बाहर निकले तो तुरंत बाल खोल करके बाल कंगी करना प्रारंब करते हैं ये बिलकुल गलत है पती के निकलते ही बाल को खोलना नहीं चाहिए ऐसा करने से घर में कंगाली आती है इसले कभी भी ऐसा ना करें दूसरे नम्मर में कहा कि नाखुन काटना पती के घर से बाहर जाते ही नाखुन काटना भी गलत बताया गया नाखुन काटना राहु को बलवान बनाता है इससे पती का भाग कमजोर होता है और आर्थिक स्थिति में कमजोर याती है इसलिए इन बात को आप जरूर याद रखिएगा आपके पती घर से बाहर गए हैं तो तुरंत नाखुन ना काटे तीसरे नम्मर में स्रिंगार उतारना असुब माना जाता है एक नारी को सुहागन नारी को सदैव स्रिंगार में रहना चाहिए जैसे चूडी, विंदी, सिंदूर, धारण करके रहना चाहिए आपके पती घर से बाहर गए हैं और आपने तुरंत स्रिंगार उतारा तो ये अत्यंत सुब माना जाता है चौथे नम्मर में जाडू पोछा ना करें केबल पती के ही नहीं घर के कोई भी सदस्चे घर से बाहर जा रहे हैं तो निकलते ही जाडू पोछा नहीं लगाना चाहिए इसलिए जाडू पोछा के लिए समय सुब बताया गया सुब के समय में एकदम भोर में अगर आप घर की सफाई करते हैं क्योंकि दिन भर घर में कोई न कोई आते जाते रहते हैं इसलिए दिन में, रात में, साम में जाडू पोछा नहीं लगाना चाहिए सुब के समय में ही जाडू पोछा आदी काम करना चाहिए आज हमने आपको बताया पती के घर से बाहर निकलते ही ये कुछ काम नहीं करना चाहिए, चार काम आप जरुर याद रखेगा, पती के निकलते ही बाल को नहीं खोलना चाहिए, स्रिंगार को नहीं उतारना चाहिए, नाखुन नहीं काटना चाहिए, और जाडू पोछा नहीं लगाना चाहिए, प्या से बोल दे चाहिए